जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MNREGA की तरफ से आ चुकी साल 2023 के लिए पहली सीधी नई भर्तियों के बारे में, जहां पे आप सभी के लिए 950 से भी ज़्यादा पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन और online आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। दोस्तों, 950 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ Vacancy हैं, जहां पे आपको 3 से 4 तरह की अलग-अलग पोस्ट वैकेंसीज मिलेंगी। इसके लिए 10वीं पास, 12वीं पास, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। मिनिमम यहाँ पे वेतन आपको काफ़ी अच्छा दिया जाएगा, उनतीस हज़ार रुपये तक का वेतन जो नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है। हो सकता है कि फुल नोटिफिकेशन जब जारी किया जाए तो बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल मेरिट और इंटरव्यू के हिसाब से आप सभी का चयन हो। आवेदन करने वालों की एज यहाँ पे 18 से लेकर 45 साल तक की होनी चाहिए। ऑल India लेवल की आपको जॉब मिलेगी। आप लोग चाहें तो भारत के किसी भी राज्य से मेल एंड फीमेल, महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, साल 2023 की पहली बड़ी भर्ती है जो कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act 2005 के तहत में जारी करी गई है। काफ़ी टाइम से ये Vacancy आपको न्यूज़पेपर के अंदर दिख रही थी। काफ़ी टाइम से 1278 पदों पर न्यूज़पेपर के अंदर आर्टिकल्स आ रहे थे, लेकिन इस Vacancy का कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा रहा था। फाइनली अब कंपनी की तरफ से जो है तो नोटिफिकेशन आउट किया गया है कि ये Vacancy 2023 के अंदर कंडक्ट कराई जाने वाली है। तो आपको इस वीडियो में इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी दी जाएगी, कैसे आप लोग आवेदन करेंगे, कैसे आप लोग नए नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे, कहां से आपको सारी जानकारी देखने को मिलेंगी। आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act के तहत साल 2023 में एक अच्छी सी पोस्ट पर जॉब पाना चाहते हैं, अभी तक आप लोगों के पास किसी भी तरह की प्राइवेट या Sarkari Naukri नहीं है, तो आप लोग वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के बाद आगे आने वाली वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो चलिए सबसे पहले न्यूज़पेपर की कटिंग को ओपन करते हैं ताकि आपको पूरा का पूरा मैटर, पूरी की पूरी यहाँ पे बात को समझ में आ जाए कि मैं कहना क्या चाहता हूँ, दिखाना क्या चाहता हूँ। उसके बाद आपको रियल नोटिफिकेशन ओपन करते हैं जो कि अभी कल के दिन ही जारी किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैं इस नोटिफिकेशन के बारे में बात कर रहा हूँ। MNREGA में होगी 1278 कर्मचारियों की भर्ती। ये नोटिफिकेशन आपको पिछले कई बार मैं दिखा चुका हूँ, लेकिन फाइनली इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ चुका है। पहले इस न्यूज़ को देखें, उसके बाद ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करते हैं। देखिए, MNREGA के तहत जिला स्तर के बारह विभिन्न पदों पर भर्ती की जाएगी। उप मुख्यमंत्री के निर्देश पर ग्राम विकास आयुक्त ने भर्ती की कवायद शुरू कर दी है। डिप्टी सीएम ने मंगलवार को सचिवालय में हुई समीक्षा बैठक में MNREGA में रिक्त पदों को सेवा प्रदाता के जरिए भरने के निर्देश दिए हैं। इसमें यहाँ पे देखिए सबसे मेन चीज़ यही है, पोस्ट के नाम सहायक कार्यक्रम अधिकारी के एक सौ इक्यानवे, लेखा सहायक के एक सौ संतानवे, कंप्यूटर ऑपरेटर के 116 और तकनीकी सहायक के सात सौ चौहत्तर पदों पर भर्ती होनी है। आयुक्त जीएस प्रियदर्शी ने सभी डीएम को प्रशासनिक मद का आकलन कर उपलब्ध राशि की सीमा में वांछित संख्या में संविदा कर्मियों की भर्ती करने के निर्देश दिए हैं। आप लोग यहाँ पे देख लिए, टोटल आपको चार तरह की पोस्टें मिल रही हैं। सहायक कार्यक्रम अधिकारी के एक सौ इक्यानवे, लेखा सहायक के एक सौ संतानवे, कंप्यूटर ऑपरेटर के एक सौ सोलह और तकनीकी सहायक के सात सौ चौहत्तर। नंबर ऑफ वैकेंसीज में थोड़े से चेंजेस किए गए हैं, बाकी पोस्ट नेम आपके सभी सेम होने वाले हैं। चलिए मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करता हूं और आपको दिखा देता हूं। तो दोस्तों नोटिफिकेशन ऑफिशियल ओपन हो चुका है, आप लोग यहां पे देख सकते हैं। पंद्रह मंडलों में ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत MNREGA के विभिन्न आउटसोर्सिंग पदों पर भर्तियों हेतु विज्ञापन, यानी कि यहाँ पे आपको ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत MNREGA में विभिन्न आउटसोर्सिंग पद पर भर्तियों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। टोटल जो न्यूज़ नोटिफिकेशन में था चार तरह की ही पोस्टें मिलेंगी, जैसे कि यहाँ पे अतिरिक्त कार्यक्रम अधिकारी की, लेखा सहायक की, कंप्यूटर ऑपरेटर की और तकनीकी सहायक की। वेतन यहाँ पे बताया गया है कि अतिरिक्त कार्यक्रम अधिकारी को उनतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये, लेखा सहायक के लिए तेरह हज़ार बीस रुपये, कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए तेरह हज़ार बीस रुपये और तकनीकी सहायक के लिए भी तेरह हज़ार बीस रुपये का वेतन रखा गया है। बात करते हैं एजुकेशन के बारे में, तो देखिए यहाँ पे आपको अतिरिक्त कार्यक्रम अधिकारी के लिए ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन, जबकि लेखा सहायक के लिए शैक्षिक योग्यता बीकॉम ग्रेजुएशन और कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पे आपका टेंथ प्लस टू लेवल बोला गया है। नीचे दिखाएंगे इंग्लिश में बारहवीं पास और तकनीकी सहायक के लिए यहाँ पे टेंथ प्लस डिप्लोमा बोला गया है। देख सकते हैं हाई स्कूल एवं जो है तो डिप्लोमा, यानी कि यहाँ पे दसवीं और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए बारहवीं वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे और यहाँ पे लेखा सहायक के लिए ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे और अतिरिक्त कार्यक्रम के लिए यहाँ पे आपका एमएससी, एमबीए वगैरह यानी कि ग्रेजुएशन प्लस पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए होगा। इसके बाद यहाँ से नीचे आने पर देख पाएंगे चयनित अभ्यर्थी नीचे सूचीबद्ध पंद्रह मंडलों के किसी भी जिले में तैनात किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे पंद्रह मंडल के ज़िले हैं जिनमें आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है। यहाँ पे भी इंग्लिश में सेम जानकारी दी गई है। Advertisement for recruitment of various outsourcing position of MGNREGA under rural development department in fifteen division. इसके बाद यहाँ से नीचे आएंगे तो इंग्लिश की जानकारी भी आप लोग देख सकते हैं और नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के बारे में भी यहाँ पे जानकारी दी गई है। नंबर ऑफ Vacancy के बारे में यहाँ पे भी जानकारी दी गई है, आप लोग इसको देख सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि जो आपको एडिशनल प्रोग्राम ऑफिसर यानी कि एपीओ की Vacancy मिल रही है, जहाँ पे आपका पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए या फिर ग्रेजुएट हो बीई बीटेक से, वहाँ पे टोटल आपको एक सौ इक्यावन नंबर ऑफ Vacancy मिलेंगी। कोई भी यहाँ पे आपका वर्क एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। जबकि सेकंड नंबर जो पोस्ट है यहाँ पे आपको अकाउंट असिस्टेंट की मिलेगी, डबल ए की, यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन चाहिए बीकॉम और बिना किसी एक्सपीरियंस के एक सौ सैंतीस नंबर ऑफ Vacancy है। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए टेन प्लस टू यानी कि यहाँ पे आपका बारहवीं पास होना कंपलसरी है और बिना किसी एक्सपीरियंस के यहाँ पे 89 यानी कि नवासी नंबर ऑफ Vacancy है। और टेक्निकल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे डिप्लोमा यानी टेंथ प्लस डिप्लोमा चाहिए, जहाँ पे आपको 580 नंबर ऑफ Vacancy मिलेंगी। लेकिन यहाँ पे एक पाबंदी है कि minimum eight year of working experience यानी कि कम से कम आठ साल का काम करने का नॉलेज आपको होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको बोला गया है कि for any web portal related query issue candidate में कॉन्टैक्ट सेवा योजना हेल्पलाइन, यानी सेवा योजना नाम की इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पे आप लोग अधिक जानकारी के लिए जा सकते हैं और ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने आप सभी को शॉर्ट में दिखा दिया है, बाकी फुल डिटेल आपको वेबसाइट के अंदर मिलेगी जो कि आपको आगे बताने वाले यहाँ पे देख सकते हैं कौन सी कंपनी के द्वारा यहाँ पे जो ये Vacancy है वो कंडक्ट कराई जानी है। यहाँ पे कुछ नाम लिखा है, वेंचर्स प्राइवेट लिमिटेड करके है, सीम वेंचर्स प्राइवेट लिमिटेड, इसको आप लोग देख लीजिए। और यहाँ से नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे भी इस Vacancy की हेडिंग मिलेगी, M S Seam ventures private limited, इस कंपनी के द्वारा जो है तो MNREGA की इन वैकेंसियों को भरा जा रहा है। तो दोस्तों नोटिफिकेशन हो गया, अभी बने रहिएगा वीडियो में, आपको और भी कई सारी जानकारी देनी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं MNREGA की तरफ से आ चुकी साल 2023 के लिए नई सीधी भर्तियों के बारे में, जहां पे आप सभी के लिए 950 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ Vacancy के ऊपर भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। मेल एंड फीमेल, महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दसवीं बारहवीं पास हैं तो आप लोग आसानी से आवेदन कर पाएंगे। फॉर्म फीस बिल्कुल फ्री है और 18 से लेकर 45 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। online तरीके से आपको आवेदन करना होगा। अगर यहाँ तक वीडियो आपको आपके काम की लगी है तो वीडियो को लाइक करिए और आगे आने वाली वीडियोस के अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। चलिए अभी ओपन करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट को, जहां से आपको कंप्लीट जानकारी देखने का लिंक और ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिलने वाला है। तो दोस्तों आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूंगा, तो क्लिक करके इस पेज पे आ पाएंगे। यहां पे आने के बाद आप लोग देख सकते हैं सरकारी exam dot co dot com की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ चुके हैं। यहाँ पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। गूगल पे जाके आपको टाइप करना है सरकारी exam dot co dot com, आपको ये पेज मिल जाएगा। जैसे आप लोग यहाँ पे आएंगे देख पाएंगे MGNREGA recruitment है दो हज़ार।
के लिए notification out for computer operator, account assistant and other post vacancy. जब आप लोग यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो देख पाएंगे आपको यहाँ पे MNREGA डिपार्टमेंट मिलेगा, जहाँ पे आपको additional programme officer, computer operator और अकाउंट असिस्टेंट के साथ टेक्निकल असिस्टेंट की नौ सौ सत्तावन नंबर ऑफ Vacancy मिलेंगी, जिनके लिए आप लोग जनवरी और फरवरी के महीने में आवेदन कर पाएंगे। online तरीके से फॉर्म भरे जाएंगे। एजुकेशन यहाँ पे टेन ट्वेल्थ डिप्लोमा और ग्रेजुएट डिग्री होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे आपका एज अठारह से चालीस और आपको छूट भी दिया जाएगा। सिलेक्शन की बात करें तो अभी खुल के नोटिफिकेशन के साथ कुछ बताया नहीं गया, लेकिन फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरिट और इंटरव्यू के हिसाब से आप सभी का चयन हो सकता है। उसके बाद वेतन यहाँ पे तेरह हज़ार बीस रुपये से लेकर उनतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये नोटिफिकेशन में फिक्स किया गया, तो आपको इतना ही दिया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल फ्री है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट क्यों ना हो। Then बात करें यहाँ पे कैसे आप लोग आवेदन कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट जानकारी दी गई है। यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक मिलेगा जहाँ पे आवेदन करने का, नोटिफिकेशन का और ऑफिशियल वेबसाइट चेकआउट करने का लिंक दे दिया गया है। अगर कोई भी मन में सवाल रह गया हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। बाकी न्यूज़पेपर की कटिंग भी ऐड कर दी गई है, इसको भी आप लोग देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए।